नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं Mukesh Jani. मेरी चैनल पे आप सभी भाई बहनों का हार्दिक स्वागत करता हूं। सभी के लिए शुभकामना, शुभेच्छा। भगवान भोलेनाथ सभी की मनोकामना पूरी करें। बिना वजह आपका मन अशांत रहता है, उदास रहते हैं, खुश कम और उदास ज़्यादा रहते हैं। छोटी छोटी बातों पे परिवार में क्लेश रहता है, छोटी छोटी बातों पे तू तू मैं मैं हो जाती है। भाई के साथ, सगे भाई के साथ रिश्ते कुछ ठीक नहीं है। परिवार में जब भी क्लेश होता है तब धन नहीं होने की वजह से, रुपयों की कमी की वजह से क्लेश होता है। छोटे छोटे तीन उपाय देता हूं दोस्तों आपको। अगर ये उपाय कर लेते हैं तो क्लेश, कर्ज, धन की कमी और जो बिना वजह शत्रु बनते हैं आपकी, आपने किसी का कुछ भी बिगाड़ा नहीं है फिर भी आपका अहित सोचते हैं, वैसे शत्रु से छुटकारा अवश्य मिलेगा। चैनल को सब्सक्राइब करनी है तो करे, ना करे आपकी मर्जी। वीडियो को लाइक करे, डिसलाइक करे, आपकी मर्जी। एक नम्र निवेदन, छोटी अपेक्षा, वीडियो देखने के बाद कमेंट बॉक्स में बिना जय श्री राम लिखे आप चैनल छोड़ के नहीं जाएंगे, वीडियो को बंद नहीं करेंगे। जय श्री राम आप अवश्य लिखेंगे। हर दिन ये छोटी रिक्वेस्ट मैं सभी भाई बहनों को करता हूँ। बीच में भूल जाता हूँ दोस्तों, मेरा व्हाट्सअप नंबर आप नोट कर ले। आपके जीवन में कोई समस्या है आप मुझे मैसेज करेंगे, कॉल नहीं करेंगे, कॉल कोई उठाएगा नहीं, मैसेज करके रख दे, आपको जवाब अवश्य मिल जाएगा। आपकी जो भी समस्या है, जो भी परेशानी है, परेशानी का समाधान आपको अवश्य मिल जाएगा। मेरा व्हाट्सएप नंबर पहले आप नोट कर ले, क्योंकि वीडियो के एंड में मैं भूल जाता हूँ, बाद में कमेंट आती है कि आपने व्हाट्सएप नंबर दिया नहीं आपका।
Eight seven three two nine eight five one three zero. दोबारा बोलता हूँ दोस्तों, eight seven three two nine eight five one three zero. अगर ये सभी समस्या आपके जीवन में है, आप छोटे-छोटे तीन उपाय करें। काले तिल के लड्डू, दोस्तों ये उपाय आप मंगलवार के दिन करेंगे और लगातार आठ मंगलवार तक आप ये उपाय करते रहेंगे। शर्त एक ही है, नॉनवेज और शराब बिल्कुल बंद रखेंगे। घर में कोई बहन को अशुद्धि है तो वो मंगलवार ये उपाय करना टाल दे। आठ मंगलवार पूरे करेंगे आप। बीच में कोई मंगलवार छूट जाता है तो घबराइए मत, उपाय पवित्र है और सात्विक है। आठ मंगलवार पूरे करने हैं, बाद में रिजल्ट देखें। अगर आपको जीवन में बदलाव लगता है कि नहीं, परिवार के साथ मेरे जीवन में, मेरे साथ परिवार के साथ कुछ अच्छा हो रहा है, बदलाव आ रहा है, तो दूसरे आठ मंगलवार आप ये उपाय कर सकते हैं। काले तिल के लड्डू, ये मकर संक्रांति जो सर्दी की मौसम है अभी, तो आसानी से मिल जाते। वैसे तो बारह मास मिलते हैं पूरी साल काले तिल के लड्डू, जिसे कुछ प्रांत में रेवड़ी बोलते हैं, तिल की रेवड़ी, काले तिल की रेवड़ी भी बोलते हैं, काले तिल के लड्डू भी बोलते हैं। अगर नहीं मिलता है आपको, गुड़ से बनाया जाता है इसे, काले तिल के लड्डू नहीं मिलते हैं तो काले तिल 100 ग्राम और 100 ग्राम गुड़ हर मंगलवार शिव मंदिर में जाके रखें, दान करें। मंदिर में बैठ के ओम नमः शिवाय की माला करें। शिवलिंग पे नहीं चढ़ाना है दोस्तों, गुड़ और काले तिल शिवलिंग पे नहीं चढ़ाना है, पैकेट मंदिर के अंदर ही रख देना है, शिव जी के पास रख देना है गुड़ और तिल का पैकेट। रेवड़ी आप जो लड्डू बोलता हूँ मैं, वो लड्डू आपको मिलते हैं तो आठ लड्डू आप शिव जी के मंदिर में रख देंगे, शिवलिंग के पास। खुले आसमान के नीचे जो लोग मजदूरी करते हैं, आपको थोड़ा देखना पड़ेगा, घूमना पड़ेगा, कोई जगह पे बिल्डिंग बन रहा है, मकान बन रहा है, बन रहा है, कोई रोड का काम चल रहा है, तो मजदूर लोगों के साथ उनके बच्चे भी होते हैं। आप आठ थैली दूध की ले, जो दस बारह रुपये वाली दूध की थैली आती है छोटी, वो आठ थैली ले। आठ मंगलवार तक आठ दूध की थैली वो बच्चों को आप दे दें। अगर आपके अगल बगल में छोटे बच्चे रहते हैं, गरीब परिवार है, बच्चे छोटे हैं, तो आप उसको भी दान कर सकते हैं। मगर जो खुले आसमान के नीचे जो मजदूरी करते हैं उनके बच्चे को आप दूध देते हैं तो आपको रिजल्ट जल्दी मिलेगा। आठ थैली दूध की दस बारह पंद्रह रुपये की आती है, जो भी आती है छोटी थैली, छोटा पैकिंग लेना है दूध का, मगर दूध का दान करना है और आठ बच्चों को करना है। मंगलवार के दिन सुबह में, सोमवार के दिन रात को अपनी एक मुट्ठी मसूर की दाल, मसूर की दाल एक मुट्ठी आपके सर के पास रखें, पैकेट बना के आपके सर के पास रख दें। कोई भी पेपर चलेगा, अपना न्यूज़पेपर का कोई टुकड़ा है उनमें भी एक मुट्ठी दाल बांध के आपके सर के पास रख दें। सुबह में उठने के बाद आप चाय पानी बाद में पिएंगे, अपने ऊपर से इसे आठ बार उल्टा उतारे। खासकर जो व्यक्ति का मन अशांत रहता है, चंचलता ज़्यादा है, कभी ये सोचता है कभी वो सोचता है, बेकार की चिंता करता रहता है, इसके सिर से ऊपर से आठ बार उल्टी उतारे एक मुट्ठी मसूर की दाल। इस मसूर की दाल को जल में प्रवाहित करना है। दोस्तों आप बोलेंगे जल तालाब नदी नहीं है हमारे यहाँ, तो ये प्रयोग करना टाल दें। मैंने जो अगले दो प्रयोग बताए आपको, वो दो प्रयोग करें, ये तीसरा प्रयोग करना टाल दें। अगर नदी तालाब है तो आप ये तीसरा प्रयोग करें, जल में ही प्रवाहित करना है, क्योंकि जल चंद्र है, मसूर की दाल मंगल है। हमें मन को शांत करना है, जो उदासी है वो मन से निकालनी है।
दोस्तों, मसूर की दाल का कोई और जगह पे दान नहीं करना है। जल में, जल नहीं है तो प्रयोग ना करें, जल में प्रवाहित करें। ये तीन उपाय कर ले। परिवार का क्लेश, कर्ज, शत्रु, मन की बेचैनी, उदासी, आठ मंगलवार आप ये उपाय कर लेते हैं तो अवश्य दूर हो जाएगी। मैंने मेरे पहले एक वीडियो में बताया था ऐसा ही एक उपाय, तो तीन चार उपाय साथ में मैंने बता दिए थे। तो एक कमेंट आई थी कि इनमें से ये उपाय हम नहीं कर सकते, तो आप जितने उपाय कर, मैं तो तीन चार उपाय आपके साथ शेयर कर देता हूँ, उनमें से जो भी उपाय आप कर सकते हैं, एक दो तीन जो भी उपाय कर सकते वो उपाय आप अवश्य करें। एक उपाय नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं, फायदा तो आपको अवश्य होगा ही। बस दोस्तों, उपाय आप ठीक से समझ गए होंगे। फिर भी कोई बात समझ में ना आए आप मुझे व्हाट्सएप करें, जवाब आपको अवश्य मिलेगा। धन्यवाद। वंदे मातरम।